पाज किस वीडियो में CSC यानि डिजिटल सिवा पोर्टल के माध्यम से ट्रेंट टिकट वो कैसे किया जाता है इसका कम्प्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में इस टेप बाइस टेप दिखाने बाले हैं साथी इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से जाता है और पैसा वीडियो में देखने को मिलने बाला है जो इसी वीडियो को दोस्तों आपको लॉगण कर लेना के बाद आपके सामने कुछ से इस तरह के उपन होग चाहर। search bar में आ जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको type कर लेना है IRCTC इस तरह से दोस्तों आपको लिख लेना है इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं IRCTC railway ticket booking और यहाँ पर आपको IRCTC registration दो option देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो CSC के माद्यम से IRCTC की जो agent ID अगर मिल चुकी है तो आपको इस वाले option पर click कर देना है और registration करना है अगर आपको अभी तक IRCTC जो train ticket booking करने की जो ID होती है agent ID नहीं मिली है तो आपको यहाँ पर click कर देना होता है तो अभी आपको यहाँ पर click कर लेना है IRCTC railway ticket booking जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं एक pop-up आएगा इसको आपको close कर देना है इसको close कर लेने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का जो interface है देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर दोस्तो आपको एक option देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं corner में login का तो यहाँ पर दोस्तों आपको login वाले option पर ही click कर देना है जैसी दोस्तों आप इस पर click करेंगे तो जो detail sewa portal यान जो CSC है उसी की माध्यम से आपका ये login हो जाएगा जैसी दोस्तों आपको agent portal login हो जाएगा तो यहाँ पर आपको अपना नाम और नीचे आपको agent ID देखने को मिल जाएगी और आपके सांवने कुछे इस तरह के जो option है वो देखने को मिल जाएगे तो यहाँ पर आपको ये वाला जो option है और service का जो option है इस पर आपको click करना होगा तो यहां पर आपको ticket book करने के लिए booking वाला जो option है इसको select कर लेना है इसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इसतरे का जो interface है open हो चुका है और यहां पर welcome to CSC railway booking तो जो CSC railway booking जो है यहां पर आपको जो portal है agent portal वो आपका login हो चुका है तो यहां से दोस्तों ticket book करने के ल uwla को जो option है automatic select मिलेगा इसके बाद यहां पर from यहां पर आपको जिस जगह से यातरा करनी है और यहां पर अजो यहां पर आंटर करनी है और तक आपको जो जो है उनको यहां पर enter कर लेंगे इसके बाद जो हमारी यात्रा रहेगी उस date को यहां पर हमको select कर लेना है find train का जो option देखेगा तो find train वाले option पर आपको click कर देना है जैसी आप इस option पर click करेंगे तो उस route की जितनी भी train होंगी उस date में वो सब यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगी अब यहां से आपको select कर लेना है जो भी train आपके लिए stable रहेगी जिस पर आप यात्रा करना चाहते हैं तो उसको आपको time के according देख लेना है और भी वह सारी train दी गई हैं तो यहां पर जो हम ticket book करेंगे वो करेंगे intercity में तो जो intercity express है इस train में हम ticket book करने वाले हैं तो यहां पर AC और यहां पर second class दो तरह के यहां पर seat दी गई हैं और यह जो है यहां पर time दिया हुआ है कि जो हमारा boarding स्थान है यहां पर जो train है कितने time पर आ जाएगी और जो हमारा destination है वहां तक हम कितने समय में पहुंच जाएंगे तो यहां पर हमें second class में ticket book करना है तो यहां पर हम क्लिक करेंगे तो जो एक अप्राइल में हमें जो ticket book करना है उस समय जो available seat हैं यहां पर को 931 seat दिखा रहा है तो अगर हमको यहां पर book करना है जो book now का option है इस पर ही click कर देना है यहां पर आपको अगर ticket book करना है तो yes कर दीजिए इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा तो यहां पर आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहां पर passenger जो detail है वो आप पाएंगे gender slate कर पाएंगे यहां से और इसके बाद यहां से आप pantry slate कर पाएंगे और birth preference यहां पर आप select कर पाएंगे तो इस तरह से दोस्तों आपको customer की detail है उसको fill कर लेना है अगर एक से other passenger का आप ticket बना रहे हैं तो यहां पर आपको slate कर लेना है तो आप एक बार में एक सा passenger है तो यहां पर तीनों का नाम add करने को Arabs अ जाएगा तो इस तरह से आपको इतने ही passenger को यहां पर select कर लेना है इसके बाद यहां पर आपको डिटैॉल को एक बार अच्छे से कर सकते हैं इसकी बाद यहां पर दोस्तों वूरुक ओन ली इफ कफरम बर्थार Allowed तो यहां पर पर आपको क्लिक कर देना है इस तरह से यहां पर जो पेमेंट है वो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहां पर आपको तोटल वैलेंस है अब यहां पर देख सकते हैं अभी तक आपका जो टोटल फेयर था वो 75 रुपीज था इसके बाद दोस्ते यहां पर आया पर आपको देखने को मिल जाएगी इसके बाद यहां पर और जो कैंसिलेशन पॉलिसी होती है वो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी तो यहां से आप अपनी जो कैंसिलेशन पॉलिसी है उसको अच्छे से रीड कर सकते हैं देखके यहां पर क्लिक करेंगे तो जो प surmount deduct hooga यहां परॉट्ट से देखने को मिल जाएगा तो हम आपका स्कासिड का टियांपर रीजिटन से पर पर्चाफमेट होगा यहां पर अपको डेडा कर देना है जैसे आप दोस्तों यहां पर आपको स्केसरों जोबका प्यूधियाएट ten वो इसको यहां पर आपका जो भी IRCTC में मोबाइल नंबर जो रहिष्टड होगा उस पर एक OTP आएगा उस OTP को आपको यहां पर फिल करतेना है और जो आई-ए-ड़क्त को आपको आपको पासबयर होगा जो प्रोफाइल पासबयर है पासबयर आपको विट हो जाएगा उसको बापस आने में दो गंटे चार गंटिया एक से दो दिन भी लग सकता है तो यहां पर आपको पासबर्ट जो है अपने पास रखना है और मॉबाल नंबर दे पास में हो तभी आपको टिकट वो करना है जैसी दोस्तों यहां पर आप सम्मिट कर देंग और यहां पर जो प्रेंट टिकेट का ओप्शन है इस पर आपको किलिक कर देना है जैसी आप इस पर किलिक कर देंगे तो जो टिकट है यहां पर आपका सो हो जाएगा इसको आपको प्रेंट करके कस्टमर को दे देना है इसको आप चाहें तो यहां पर सेफ भी कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आएंगे, तो यहाँ पर जो cancel ticket है, उसको option देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर if you cancel the ticket, OTP verification is compulsory to initiate the refund process, तो यहाँ पर आपको OTP की आपशिकता जरूर पड़ेगी, जब आप यहाँ पर ticket को cancel करेंगे, अब जो भी आप ticket cancel करेंगे, उसका जो amount है, आपके CSC wallet में transfer कर दिया जाएगा, तो इस तरह से दोस्तों, आप कोई भी ticket book कर सकते हैं, अपने CSC की तरूर, और कोई भी ticket अगर आप cancel करना चाहते हैं, तो यहीं से आप cancel भी कर सकते हैं, इसके बाद यहाँ पर आप history में, अगर कोई भी amount refund आता है, अगर आप ticket cancel करते हैं, तो refund वाला amount यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो भी ticket आपने cancel किया होगा, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो इस तरह से आप अपने history और जो refund है वो भी देख सकते हैं, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, दोस्तों वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को like और चनल को subscribe जरूर कर लें,